आज हम photoshop में glowing text effect को क्रिएट करना सीखेंगे। तो सबसे पहले हम एक न्यू डॉक्यूमेंट लेंगे। न्यू डॉक्यूमेंट लेने के लिए हम मेनू बार में फाइल मेनू में जाएंगे, न्यू में क्लिक करना है। न्यू में क्लिक करते हैं न्यू डॉक्यूमेंट का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसमें प्रीसेट डिटेल में हम अपने डॉक्यूमेंट को यहाँ पर रीनेम करेंगे। अपने डॉक्यूमेंट को रीनेम करने के बाद हम अपने डॉक्यूमेंट की विड्थ और हाइट की वैल्यू को यहाँ डिफाइन करेंगे। तो मैं अपने डॉक्यूमेंट की विड्थ की वैल्यू यहाँ पर 3840 पिक्सल्स ले रहा हूँ और हाइट हम यहाँ पर 2160 पिक्सल्स लेंगे। रेजोल्यूशन मैं यहाँ पर 300 पिक्सल्स पर इंच ले रहा हूँ। कलर मोड आपका यहाँ पर आरजीबी होगा और यहाँ पर आपका बाय डिफॉल्ट 8 बिट होता है, इसको हमें 16 बिट करना है। बैकग्राउंड कंटेंट आपका व्हाइट होता है, इसे हम यहाँ ब्लैक ले रहे हैं और सिंपली क्रिएट में आपको क्लिक करना है। इसके बाद इस डॉक्यूमेंट को फिट टू स्क्रीन करने के लिए आप कीबोर्ड में कंट्रोल की को होल्ड करके नंबर 0 को प्रेस करोगे। इसके बाद हम क्या करेंगे, अपने लेयर पैनल को यहाँ पर एक्टिव करेंगे। लेयर पैनल को एक्टिव करने के लिए आप शॉर्ट कमांड का यूज कर सकते हैं F7 या फिर विंडोज मेनू में जाएंगे, लेयर्स में क्लिक करेंगे तो आपका लेयर पैनल यहाँ पर एक्टिव हो जाएगा। लेयर पैनल एक्टिव हो जाने के बाद हम अपने लेयर पैनल में बॉटम में यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्रिएट न्यू फिल और एडजस्टमेंट लेयर वाले आइकन में, जिसमें हम सॉलिड कलर, इसमें क्लिक करते ही कलर पिकर का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसमें हम ब्लैक कलर को यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, ओके में क्लिक करना है। इसके बाद हम अपने टाइप टूल को यहाँ पर एक्टिव करेंगे और अपने टेक्स्ट मैटर को यहाँ पर टाइप करेंगे। तो टाइप टूल को एक्टिव करने के लिए आप टूल पैलेट में जाओगे, Horizontal Type tool, इसे सेलेक्ट करना है। यहाँ से जो भी फॉन्ट आपको लेना है वो फॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हो। फॉन्ट का साइज जो भी आपको रखना है वो रख सकते हैं और कलर यहाँ पर जो भी आपको लेना है वो आप यहाँ से डिफाइन कर सकते हैं। ये जो कलर स्वैच है यहाँ पर आप क्लिक करके कोई भी अपने टेक्स्ट का कलर यहाँ पर पहले से डिफाइन कर लो। उसके बाद हम अपने डॉक्यूमेंट के ऊपर सिंगल क्लिक करेंगे यहाँ पर और अपने टेक्स्ट मैटर को टाइप करेंगे। तो मैं यहाँ पर ग्लो को टाइप कर रहा हूँ। टेक्स्ट मैटर को टाइप करने के बाद हम ऑप्शन बार में यहाँ पर क्लिक करेंगे कमिट ट्रांसफॉर्म में, या फिर कीबोर्ड में कंट्रोल की को होल्ड करके एंटर की को प्रेस करना है। इसके बाद आप क्या करोगे, मूव टूल को यहाँ पर सिलेक्ट करोगे, टूल पैलेट में जाओगे, मूव टूल को सिलेक्ट करना है। इसके बाद मेनू बार में सिलेक्ट मेनू में जाना है, ऑल में क्लिक करना है, ऑप्शन बार में यहाँ पर क्लिक करेंगे, align horizontal centre, align vertical centre. इस सिलेक्शन को डीसिलेक्ट करने के लिए आप मेनू बार में सिलेक्ट मेनू में जाओगे, डीसिलेक्ट में क्लिक करोगे। इसके बाद हम क्या करेंगे, अपने Text Layer की एक डुप्लीकेट कॉपी लेंगे, जिसके लिए आपको इंपॉर्टेंट Text Layer को सिलेक्ट करना है और कीबोर्ड में कंट्रोल की को होल्ड करके लेटर जे को प्रेस करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, जो आपकी मास्टर Text Layer है इसकी लेयर विजिबिलिटी को हम यहाँ पर ऑफ कर देंगे। ये जो आई वाला आइकन है यहाँ पर सिंपल क्लिक करना है आपको। इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो डुप्लीकेट कॉपी ली हमने Text Layer की ग्लो कॉपी, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है और इसको कन्वर्ट टू Smart Object कर देना है। तो यहाँ पर मैं राइट क्लिक कर रहा हूँ और इसको हम कन्वर्ट टू Smart Object करेंगे।
इसके बाद आपको क्या करना है, इसमें थोड़ा सा हम ब्लर को ऐड करेंगे, जिसके लिए हम क्या करेंगे, मेनू बार में फिल्टर मेनू में जाएंगे, ब्लर Gaussian Blur, इसमें क्लिक करते इसका डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसमें रेडियस में हम 0.5 पिक्सल्स का रेडियस लेंगे। ओके में क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इस ग्लो कॉपी वाले लेयर की छह डुप्लीकेट कॉपीज लेनी है। तो सिंपली इंपॉर्टेंट भी है, ग्लो कॉपी वाले लेयर को सिलेक्ट करना है और कीबोर्ड में कंट्रोल की को होल्ड करके लेटर जे को सिक्स टाइम प्रेस करना है। One two three four five six. तो ये टोटल सिक्स कॉपीज हमारे यहाँ क्रिएट हो गई है। इसके बाद हमें क्या करना है, ये जो राइट साइड में बार आपको दिख रहा है इसको मैं लेफ्ट क्लिक दबाकर ऐसे नीचे की तरफ ड्रैग कर रहा हूँ ताकि हम पूरे लेयर्स को यहाँ पर देख पाए। तो ये हमारी सबसे पहले वाली लेयर है जिसमें हमने 0.5 का ब्लर दिया था। इसके बाद ग्लो कॉपी 2 वाले लेयर को सिलेक्ट करना है और ये जो Gaussian Blur वाला जो नाम आपको यहाँ पे विजिबल हो रहा है यहाँ पर आपको क्लिक करना है फिल्टर इफेक्ट नेम के ऊपर। इसके ऊपर मैंने डबल क्लिक किया। अब यहाँ पर जो रेडियस हम लेंगे वो तीन पिक्सल्स का लेंगे। ओके में क्लिक करना है। इसके बाद ग्लो कॉपी थ्री वाले लेयर को सिलेक्ट करना है, Gaussian Blur वाले नाम के ऊपर आपको डबल क्लिक करना है और यहाँ पर हम 10 पिक्सल्स का रेडियस लेंगे। ओके में क्लिक करना है। इसके बाद ग्लो कॉपी फोर वाले लेयर को सिलेक्ट करना है, Gaussian Blur वाले नाम के ऊपर आपको डबल क्लिक करना है फिल्टर इफेक्ट नेम के ऊपर और यहाँ पर 25 ओके में क्लिक करना है। इसके बाद आप क्या करोगे, ग्लो कॉपी फाइव वाले लेयर को सिलेक्ट करना है और इसके नाम के ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। Gaussian Blur वाला जो नाम आपको दिख रहा है फिल्टर इफेक्ट नेम, यहाँ डबल क्लिक किया और यहाँ पर हम 75 लेंगे। ओके में क्लिक करना है। इसके बाद हमारी फिफ्थ लेयर, इसके नाम के ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। पहले लेकिन लेयर सिक्स को यहाँ पर सिलेक्ट करना है, ग्लो कॉपी सिक्स वाले लेयर को यहाँ पर हम डबल क्लिक करेंगे इसके नाम के ऊपर और यहाँ पर जो रेडियस हम लेंगे 250 पिक्सल्स, ओके में क्लिक करना है। इसके बाद लास्ट लेयर ग्लो कॉपी सेवन, इसके नाम के ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। लेयर को सिलेक्ट कर लो और इसके नाम के ऊपर आप डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम 500 पिक्सल्स लेंगे। ओके में क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो राइट साइड में बार आपको दिख रहा है इसको स्क्रॉल करेंगे हम ऐसे नीचे की तरफ और ग्लो वाला लेयर है टेक्स्ट लेयर, इसको सिलेक्ट करेंगे और लेयर पैनल में हम यहाँ पे क्लिक करेंगे क्रिएट न्यू लेयर, या फिर आप न्यू लेयर लेने के लिए शॉर्ट कमांड का यूज कर सकते हैं। कीबोर्ड में control plus shift plus N दबाएंगे तो न्यू लेयर का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसमें हम अपने लेयर को यहाँ पर नाम दे देते हैं। तो इसको मैंने नाम दे दिया क्लाउड्स, ओके में क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, फिल्टर मेनू में जाना है, रेंडर क्लाउड्स यहाँ पर क्लिक करना है। इसमें क्लिक करते ही ये क्लाउड इफेक्ट आपके इस लेयर में अप्लाई हो जाएगा। इसके बाद हमें क्या करना है, इसकी पोजीशन को शिफ्ट करना है। तो इसकी पोजीशन को स्टार्टिंग के तीन लेयर्स के ऊपर हमें करना है। तो ये glow copy one, glow copy two और ये आपका ग्लो कॉपी थ्री। तो ग्लो कॉपी थ्री के ऊपर और ग्लो कॉपी फोर के नीचे। तो ये जो क्लाउड वाला लेयर है इसको लेफ्ट क्लिक दबाकर आप इसका प्लेसमेंट ग्लो कॉपी थ्री वाले लेयर के ऊपर ऐसे कर देंगे। तो ये इसका प्लेसमेंट हो गया। अब इसका जो ब्लेंड मोड है इसको हम करेंगे यहाँ पर मल्टीप्लाई और इसकी ऑपोसिटी को मैं यहाँ पर ले रहा हूँ 65। इसके बाद हमें क्या करना है, कीबोर्ड में एंटर की को प्रेस करना है। इसके बाद हम क्या करेंगे, सबसे टॉप वाले लेयर को आपको सिलेक्ट करना है, ग्लो कॉपी सेवन वाले लेयर को, और इसके बाद ये राइट साइड में जो बार है इसको मैं ऐसे लेफ्ट क्लिक दबाकर ऐसे ड्रैग कर रहा हूँ ताकि हम जितने भी लेयर्स हैं उनको देख पाएँ। और इसके बाद हमारी जो लास्ट लेयर है इसको शिफ्ट की दबाकर मैं यहाँ सिलेक्ट कर रहा हूँ। कलर फिल वन वाले लेयर, बैकग्राउंड लेयर को हम यहाँ छोड़ देंगे और इन सब लेयर्स को हम एक ग्रुप के अंदर प्लेस करेंगे, जिसके लिए आप शॉर्ट कमांड का यूज कर सकते हैं। कंट्रोल की को होल्ड करके लेटर जी को प्रेस करना है या फिर लेयर पैनल में आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं क्रिएट अ न्यू ग्रुप। इसमें क्लिक करते ही ये जितने भी लेयर्स थे हमारे एक ग्रुप के अंदर यहाँ पर प्लेस हो गए हैं। इसको हम यहाँ पर रीनेम कर देते हैं। तो ग्रुप वन नाम के ऊपर मैं डबल क्लिक कर रहा हूँ और इसको मैं यहाँ पर रीनेम कर देता हूँ। अपने ग्रुप को रीनेम करने के बाद हम कीबोर्ड में एंटर की को प्रेस करेंगे। अब इसमें कलर ऐड करने के लिए हम यहाँ पर ग्रेडियंट मैप का यहाँ यूज करने वाले हैं, जिसके लिए हम लेयर पैनल में यहाँ पर क्लिक करेंगे क्रिएट न्यू फिल और एडजस्टमेंट लेयर वाले आइकन में, जिसमें हम ग्रेडियंट मैप इस एडजस्टमेंट लेयर का यहाँ यूज करेंगे। इसमें क्लिक करते ही इसकी प्रॉपर्टीज वाला पैनल आपके सामने एक्टिव हो जाएगा, जिसमें आपको यहाँ पर क्लिक करना है click to edit the gradient. इसमें क्लिक करते ही ग्रेडियंट एडिटर का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसमें सबसे पहला वाला जो स्टॉप होगा आपका, इसको सिलेक्ट करना है आपको, और इसके ऊपर आप या तो डबल क्लिक कर सकते हैं या फिर इस स्टॉप को सिलेक्ट करके यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं change colour of selected stop. तो हम यहाँ क्लिक कर रहे हैं। इसमें क्लिक करते ही कलर पिकर का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसमें हम ब्लैक कलर को यहाँ सिलेक्ट कर रहे हैं, जिसका हैश कोड आप यहाँ देख सकते हैं सिक्स टाइम जीरो। ओके में क्लिक करना है। इसके बाद एक स्टॉप को मैं यहाँ पर ऐड करूंगा। सिंपल हम ये जो हैंड वाला आइकन आपका यहाँ बन रहा है, तो ये आइकन जब बने आपका तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। लिखा हुआ भी आ रहा है यहाँ click to add a stop, तो यहाँ मैंने क्लिक किया। अब इसकी जो लोकेशन है इसको मैं यहाँ पर थर्टी कर दूंगा, तो इसका जो लोकेशन अभी हो गया वो थर्टी पे हो गया। अब सिंपली इसके ऊपर आप डबल क्लिक कर सकते हैं या फिर यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। तो मैं इस बार इस स्टॉप के ऊपर मैं डबल क्लिक कर रहा हूँ कलर स्टॉप के ऊपर, तो कलर पिकर का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा और यहाँ पर मैं एक वैल्यू को टाइप करूंगा zero four one two seven B. ये वैल्यू को मैंने यहाँ टाइप कर दिया zero four one two seven B. Okay में क्लिक करना है। एक स्टॉप को हम यहाँ ऐड करेंगे और इसके लोकेशन को मैं यहाँ पर एट्टी परसेंट ले रहा हूँ और इसके ऊपर हम डबल क्लिक करेंगे या फिर इसको सिंपल सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको क्लिक करना है change colour of selected stop. और यहाँ पर हम ये जो हैश कोड आपको यहाँ पर दिखा रहा है, यहाँ पर हम एक हेक्सा वैल्यू को टाइप करेंगे four C E eight F F. Okay में क्लिक करना है। इसके बाद ये जो आपका लास्ट वाला स्टॉप है यहाँ पर कलर स्टॉप, इसको सिलेक्ट करना है और इसके ऊपर हम डबल क्लिक करेंगे इस बार और यहाँ से हम व्हाइट कलर को सिलेक्ट करेंगे, ओके में क्लिक करना है। इसके बाद आप क्या करोगे, इसका जो लोकेशन है इसको मैं यहाँ पर राउंड अबाउट 94% ले रहा हूँ और इन वैल्यूज को आप आगे पीछे करके देख सकते हैं क्या रिजल्ट आ रहा है।
यदि इन स्टॉप्स को आपको डिलीट करना है तो सिंपली आपको क्या करना है, लेफ्ट क्लिक दबाकर इस स्टॉप को नीचे ऐसे ड्रैग करेंगे तो ये डिलीट हो जाएगा। कंट्रोल जेड कर रहा हूँ, या फिर इस स्टॉप को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ डिलीट में क्लिक कर सकते हैं। यदि आपको इन स्टॉप की पोजीशन को चेंज करना है तो आप करके देख सकते हैं। यहाँ पर लेफ्ट क्लिक दबा के क्या रिजल्ट आ रहा है आपका यहाँ, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर इसको अगर मैं आगे पीछे करूं यहाँ पर क्या इफेक्ट आ रहा है आप देख सकते हैं। तो इनकी पोजीशन को आप आगे पीछे करके देख सकते हैं, जिसमें रिजल्ट आपको अच्छा जाए उस पोजीशन में आप इसको सेट कर सकते हैं। तो इसको मैं थर्टी पे ही ले रहा हूँ और इसको मैं 80 परसेंट पे ले रहा हूँ, थोड़ा सा कम करेंगे यहाँ 86 परसेंट ले रहा हूँ मैं। ओके में क्लिक कर रहे हैं। यदि आपको इन ग्रेडियंट को सेव करना है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा create a new gradient preset. इसको क्लिक करते ही क्या होगा, ये एज अ प्रीसेट आपका यहाँ सेव हो जाएगा। और इस प्रीसेट को यदि आपको रीनेम करना है तो इस प्रीसेट के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है और यहाँ पर रीनेम ग्रेडियंट। तो इसको हम नाम दे देते हैं। तो इसको नाम मैंने दे दिया ब्लू रॉयल ग्लो। ओके में क्लिक करना है। तो कुछ ग्रेडियंट्स को मैंने पहले से ही डिफाइन किया हुआ था। ये जो ये वाला ग्रेडियंट आपको दिख रहा है इसको भी मैं यहाँ पर रिक्रिएट करके आपको दिखा देता हूँ। इसमें मैंने क्या सेटिंग्स रखी थी। तो इसको सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर कलर स्टॉप वाला जो आपका ये सबसे पहले वाला जो स्टॉप है इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ पर हम ब्लैक कलर ही लेंगे। ओके में क्लिक करना है। फिर इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट स्टॉप होगा इसका जो लोकेशन है वो थर्टी रहेगा, लेकिन इसके कलर को हम यहाँ पर चेंज करेंगे। यहाँ पर मैं सिंगल क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पर एक हेक्सा वैल्यू को मैं टाइप करूंगा eight B zero three zero three, eight B zero three zero three, ये वैल्यू मैंने टाइप कर दिया। ओके में क्लिक करना है। इसके बाद एक स्टॉप को हम यहाँ ऐड करेंगे और ये लोकेशन हमारा यहाँ पर फिफ्टी रहेगा, लोकेशन फिफ्टी है यहाँ। इसके बाद इस टॉप के ऊपर मैं डबल क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ से मैं एक हेक्सा वैल्यू को मैं यहाँ टाइप करूंगा F zero six one zero two. Okay में क्लिक करना है। इसके बाद ये जो हमारा ये वाला स्टॉप है इसको हम 80 परसेंट के लगभग लेके आएंगे या थोड़ा कम, 77 परसेंट में ले रहा हूँ यहाँ। और इसके कलर को मैं यहाँ चेंज करूंगा। तो इस बार मैं यहाँ से कलर चेंज कर रहा हूँ। ये वाला स्टॉप हमारे यहाँ सिलेक्ट है, यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ पर मैं एक हेक्सा वैल्यू को टाइप कर रहा हूँ F zero C double zero two. Okay में क्लिक करना है और यहाँ पर भी ओके में क्लिक करेंगे। यदि आपको इस प्रीसेट को सेव करना है तो यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं create a new gradient preset. इसमें क्लिक करते ये आपका प्रीसेट यहाँ सेव हो जाएगा। इसके ऊपर आप राइट क्लिक करो, इसको आप यहाँ पर रीनेम कर सकते हैं। तो यहाँ हम क्लिक कर रहे हैं तो इसको मैंने नाम दे दिया गोल्ड रॉयल ग्लो। ओके में क्लिक करेंगे तो कुछ प्रीसेट्स मैंने पहले से ही क्रिएट किए हुए हैं। इसमें आप सिंपल क्लिक करेंगे तो ये आपको इस प्रकार का कुछ इफेक्ट यहाँ शो करेगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, ओके में क्लिक करेंगे और इस प्रॉपर्टीज वाले पैनल को मैं यहाँ क्लोज कर देता हूँ। इसके बाद हम इसे थोड़ा और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए इसमें कुछ textures को ऐड करेंगे। तो इसमें कुछ textures को ऐड करने के लिए सबसे पहले हम अपने टेक्स्ट ग्लो इफेक्ट वाले ग्रुप को यहाँ सिलेक्ट करेंगे और मेनू बार में फाइल मेनू में जाएंगे।
प्लेस एम्बेडेड यहाँ क्लिक करना है और एक टेक्सचर को मैं यहाँ सेलेक्ट कर रहा हूँ और प्लेस में क्लिक करेंगे। प्लेस में क्लिक करने के बाद इसकी पोजीशन को आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो फिलहाल इसकी पोजीशन मुझे ठीक दिख रही है तो मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ कमिट ट्रांसफॉर्म में, या आप अपने डॉक्यूमेंट के ऊपर डबल क्लिक कर सकते हो या फिर एंटर की को प्रेस कर सकते हैं। इसके बाद हमें क्या करना है, इसके blending mode को हम यहाँ पर चेंज करेंगे। तो इसको मैं कर रहा हूँ यहाँ पर ओवरले और इसकी ओपेसिटी को मैं यहाँ पर कर रहा हूँ थर्टी परसेंट। एंटर की को हम यहाँ प्रेस कर देते हैं। अब सिंपली हम मेनू बार में फिर से फाइल मेनू में जाएंगे, प्लेस एम्बेडेड, ये हमारी नेक्स्ट टेक्सचर वाली इमेज है, इसको सिलेक्ट किया मैंने, प्लेस में क्लिक किया और इसकी पोजीशन को हम बाद में सेट करेंगे। उसके पहले इस डॉक्यूमेंट के ऊपर मैं डबल क्लिक कर रहा हूँ या फिर यहाँ पर हम क्लिक कर सकते हैं कमिट ट्रांसफॉर्म में, और इसके ब्लेंड मोड को मैं यहाँ चेंज कर देता हूँ ओवरले, और इसकी ओपेसिटी को हम यहाँ पर करेंगे फिफ्टीन परसेंट और थोड़ा हम बढ़ा के देखते हैं। तो इसको मैं फिफ्टीन परसेंट ही रख रहा हूँ। कीबोर्ड में एंटर की को प्रेस करना है। इसके बाद हमें क्या करना है, यदि हमें इसमें कुछ फॉग का इफेक्ट ऐड करना है तो क्या करेंगे, एक और हम यहाँ पर ब्लैंक लेयर लेंगे। न्यू ब्लैंक लेयर लेने के लिए आपको क्या करना है, शॉर्ट कमांड का यहाँ यूज करना है, या फिर आप लेयर पैनल में यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं क्रिएट अ न्यू लेयर, या फिर शॉर्ट कमांड का आप यूज कर सकते हैं control plus shift plus N और ओके में आपको क्लिक करना है तो न्यू लेयर आपका यहाँ ऐड हो जाएगा। इसके बाद इस लेयर में हम कुछ फॉग का इफेक्ट देंगे, जिसके लिए हम क्या करेंगे, अपने फॉग वाले ब्रश को यहाँ पर एक्टिव करेंगे। तो सबसे पहले हम अपने ब्रश टूल को यहाँ पर एक्टिव करेंगे। तो ब्रश टूल को एक्टिव करने के लिए हम टूल पैलेट में जाएंगे, ब्रश टूल को यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे और ऑप्शन बार में हमें यहाँ क्लिक करना है, click to open the brush preset picker, जिसमें मैं फॉग ब्रश को यहाँ सिलेक्ट कर रहा हूँ। इसके ऊपर मैंने डबल क्लिक किया, इसकी ओपेसिटी मैंने थोड़ी कम रखी है, फ्लो भी कम रखा है। अब सिंपली हमें क्या करना है, यहाँ पर ऐसे क्लिक करना है यहाँ, तो ये कुछ फॉग का इफेक्ट हमारे यहाँ ऐड हो रहा है। ब्रश के साइज को मैं थोड़ा छोटा कर लेता हूँ यहाँ, ओपेसिटी को थोड़ा सा और कम करेंगे यहाँ। इसके बाद इसकी ओपेसिटी को मैं फिफ्टी परसेंट कर रहा हूँ। अब इसमें थोड़ा सा स्टार वाला इफेक्ट देने के लिए हम फिर से ऑप्शन बार में यहाँ क्लिक करेंगे और ये मेरा star brush है, इसको मैंने सिंपली सिलेक्ट किया और यहाँ पर हम रैंडमली एक न्यू ब्लैंक लेयर लेंगे। सबसे पहले न्यू ब्लैंक लेयर लेने के लिए हम यहाँ पर क्लिक कर रहे हैं क्रिएट अ न्यू लेयर, और यहाँ पर मैं रैंडमली यहाँ पर हमें वो ब्रश जो स्टार का इफेक्ट है वो शो क्यों नहीं कर रहा है, क्योंकि ओपेसिटी यहाँ पर हमारी बहुत कम है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ब्रश की ओपेसिटी को यहाँ पर हंड्रेड रख रहे हैं, फ्लो को भी मैं हंड्रेड रख रहा हूँ। यदि आपको ये ज़्यादा यहाँ पर दिख रहा है तो सिंपली हम क्या करेंगे, इरेजर की मदद से कुछ ब्रश के स्ट्रोक्स को हम यहाँ पर इरेज कर सकते हैं। तो टूल पैलेट में आपको जाना है, इरेजर टूल को सिलेक्ट करना है और यहाँ से अगर आपको किसी को रिमूव करना है ब्रश को, जो ये star brush है इसको सिंपली हम यहाँ पर ऐसे रिमूव कर सकते हैं।
तो फिलहाल मैं इतना ही रख रहा हूँ। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा और इसको अट्रैक्टिव बनाने के लिए मैं एक और ब्लैंक लेयर ले रहा हूँ और उसके पहले ये जो लेयर टू है जिसमें हमने स्टार्स को ऐड किया हुआ है, इसको हम यहाँ पर रीनेम कर देते हैं। तो लेयर टू को हम यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे और इसको यहाँ पर रीनेम कर देते हैं। इसको मैंने नाम दे दिया स्टार और ये जो लेयर वन है हमारा, इसको हम नाम दे देते हैं फॉग। तो लेयर वन के ऊपर मैं डबल क्लिक कर रहा हूँ, इसको मैं नाम दे देता हूँ फॉग। कीबोर्ड में एंटर की को प्रेस करना है। इसके बाद हम क्या करेंगे, एक और ब्लैंक लेयर लेंगे स्टार लेयर के ऊपर। तो लेयर पैनल में बॉटम में हमें यहाँ क्लिक करना है, क्रिएट अ न्यू लेयर, और इसको भी हम यहाँ पर रीनेम कर देते हैं। इसको मैंने नाम दे दिया ग्लो इफेक्ट साइड। इसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो हमारा फोरग्राउंड कलर है और बैकग्राउंड कलर है, इसको हम यहाँ डिफाइन कर देते हैं। तो फोरग्राउंड कलर में मेरा ये वाला कलर है ब्लू कलर, ओके मैं क्लिक करो। इसके बाद फोरग्राउंड कलर को मैं यहाँ पर पिंक कलर डिफाइन करूंगा, तो यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूँ सेट फोरग्राउंड कलर, और यहाँ पर थोड़ा पिंकिश कलर को मैं ले रहा हूँ, ओके मैं क्लिक करेंगे। अब इसके बाद हमें क्या करना है, हम फिर से यहाँ पर फॉग वाले ब्रश को यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। तो ब्रश टूल को आपको सिलेक्ट करना है सबसे पहले और यहाँ पर क्लिक करना है, click to open the brush preset picker. यहाँ से मैं फॉग वाले ब्रश को सिलेक्ट कर रहा हूँ, इसके ऊपर डबल क्लिक कर रहा हूँ और ब्रश के साइज़ को मैं थोड़ा बड़ा कर रहा हूँ। यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पर ब्रश के साइज़ को थोड़ा सा बड़ा कर रहे हैं और सिंगल क्लिक मैं यहाँ कर रहा हूँ। तो ये कुछ इस प्रकार से इफेक्ट आ रहा है इसका। तो हमें ये नहीं चाहिए। तो ये ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि इसके ऊपर ग्रेडियंट मैप वाला एडजस्टमेंट लेयर है, इसलिए ये इस प्रकार का इफेक्ट हमें दिखा रहा है। तो कंट्रोल जेड मैं कर रहा हूँ यहाँ। तो हम क्या करेंगे, ये जो ग्लो इफेक्ट साइड वाला जो लेयर है इसकी पोजीशन को ग्रेडियंट मैप वन वाले लेयर के ऊपर प्लेस करेंगे। तो इसको लेफ्ट क्लिक दबाकर मैं इसका प्लेसमेंट ऊपर कर रहा हूँ। अब सिंगल क्लिक कर रहा हूँ मैं यहाँ, तो ये कुछ इस प्रकार का इफेक्ट आ रहा है। तो ये मुझे इतना ओके नहीं लग रहा है, इसके ब्लेंड मोड को हम चेंज करके देखते हैं सबसे पहले। तो ये फॉग वाले ब्रश को हम यहाँ पर रिमूव कर देते हैं। तो मैं यहाँ पर इसका एक सिलेक्शन क्रिएट कर रहा हूँ। तो हम मेनू बार में सेलेक्ट मेनू में जाएंगे, ऑल में क्लिक करेंगे और सिंपल कीबोर्ड में डिलीट की को प्रेस करना है। मूव टूल को आप सेलेक्ट कर लो और सिंपली डिलीट की को प्रेस करना है, जिससे ये पूरा ब्रश का इफेक्ट स्ट्रोक आपका डिलीट हो जाएगा। इस सिलेक्शन को डीसिलेक्ट करने के लिए आप शॉर्ट कमांड का यूज कर सकते हैं। कंट्रोल की को होल्ड करके लेटर डी को प्रेस करना है। इसके बाद रेगुलर ब्रश को हम यहाँ सेलेक्ट करेंगे। तो हम क्या करेंगे, ब्रश टूल को यहाँ फिर से सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर क्लिक करेंगे, click to open the brush preset picker. यहाँ पर मैं रेगुलर ब्रश को सिलेक्ट कर रहा हूँ, सॉफ्ट राउंड। यहाँ पर मैं डबल क्लिक कर रहा हूँ और ब्रश के साइज को हम देख लेते हैं कितना बड़ा है ये, थोड़ा और बड़ा कर लेते हैं इसको। अब मैं सिंगल क्लिक कर रहा हूँ यहाँ और यहाँ पर हम सिंगल क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हम ब्लू कलर से क्लिक करेंगे। तो जिसके लिए मेरा जो फोरग्राउंड कलर है वो ब्लू होना चाहिए। तो ये जो हमारा बैकग्राउंड कलर यहाँ पर ब्लू दिखा रहा है, इसको फोरग्राउंड यदि हमें करना है तो इस कलर को स्वैप करना पड़ेगा, जिसके लिए हम कीबोर्ड में लेटर एक्स को प्रेस करेंगे। अब मैं बॉटम राइट में यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ ब्रश टूल की मदद से, तो ये कुछ इस प्रकार से हो गया। इसके बाद हमें क्या करना है, इसके ब्लेंड मोड को चेंज करना है। तो इसको हम यहाँ पर कर रहे हैं लीनियर डॉज और इसकी ऑपेसिटी को हम यहाँ पर कम कर देंगे।
तो इसको राउंड अबाउट मैं 40 परसेंट ले रहा हूँ और थोड़ा थोड़ा इफेक्ट को हम यहाँ पर अप्लाई करके देखते हैं। तो फिर से मैं ब्रश टूल को यहाँ पर एक्टिव कर रहा हूँ, शॉर्ट कमांड बी का हम यहाँ यूज़ करेंगे और यहाँ पर मैं स्ट्रोक को अप्लाई कर रहा हूँ ब्लू कलर से। तो ये कुछ इस प्रकार से दिखा रहा है, बहुत ज़्यादा है। तो इसकी ऑपेसिटी, ब्रश की ऑपेसिटी को मैं कम कर रहा हूँ यहाँ और यहाँ पर थोड़ा ब्लूइश पिंकिश कलर को हम लेंगे। तो कीबोर्ड में लेटर एक्स को मैं प्रेस कर रहा हूँ। अब इसके बाद मूव टूल को हम सिलेक्ट कर रहे हैं और इन सारे लेयर्स को हम एक ग्रुप के अंदर प्लेस कर देंगे। लेकिन उसके पहले एक काम हमें और करना है। यहाँ पर ये जो टेक्स्ट ग्लो इफेक्ट वाला जो लेयर है, ग्रुप है, इसको मैं यहाँ रिवील कर रहा हूँ और इसमें जो हमारा मेन Text Layer है इसको हमें सबसे टॉप में प्लेस करना है। तो लेफ्ट क्लिक को आपको दबाना है और इसको सिलेक्ट करना है सबसे पहले और लेफ्ट क्लिक दबाकर इसको ड्रैग करना है ऐसे। सिंपल मैंने लेफ्ट क्लिक को दबा के रखा और इसको सबसे ऊपर वाले लेयर के ऊपर ऐसे प्लेस कर दिया और इसकी लेयर विजिबिलिटी को मैं यहाँ ऑन कर रहा हूँ। और इन सब लेयर्स को आप एक ग्रुप के अंदर फिर प्लेस कर सकते हैं। लेकिन उसके पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, यदि आपको इसके कलर को चेंज करना है तो सिंपल है, आप ग्रेडियंट मैप वन वाले लेयर के लेयर थंबनेल के ऊपर डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक करना है आपको click to edit the gradient, जिसमें जो आपने प्रीसेट्स को सेव किया था उन प्रीसेट्स को यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। तो ये डिफरेंट डिफरेंट प्रीसेट्स हैं, इनको आप सिलेक्ट करके यहाँ देख सकते हैं और ओके में क्लिक करना है। सो फ्रेंड्स, आज हमने photoshop में ग्लोइंग टेक्स्ट इफेक्ट को कैसे क्रिएट किया जाता है उसकी पूरी टेक्निक, उसका पूरा प्रोसेस सीखा। यदि ये tutorial आपको यूजफुल लगा, आपके काम का लगा, तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताएं। और यदि ये वीडियो आपको पसंद आया तो जरूर लाइक कीजिए और यदि आप इस चैनल पर पहली बार हैं तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी प्रेस कीजिए। Thank you friends for watching my video.